दोस्तों, यदि आप भी मेरी तरह एक यूट्यूबर हैं, एक वीडियो क्रिएटर है, तो ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो मैं बना रहा हूं और एक डिमांडिंग वीडियो है ये। YouTube पर ऐसी वीडियो शायद ही आपको कोई दूसरी मिलेगी। देखिए, आप एज ए यूट्यूबर क्या करते हैं, एक वीडियो क्रिएट करते हैं और एक उसका थंबनेल बनाते हैं। अगर इन दोनों पे जो भी टेक्स्ट आप लिखते हैं वो एक अच्छे फॉन्ट में लिखेंगे तो ज़्यादा आपको क्लिक्स मिलेंगे, ज़्यादा आपको व्यूज मिलेंगे। प्रॉब्लम ये आती है, एक तो लोगों को मैं इतने सारे चैनल चेक करता हूं, फॉन्ट की नॉलेज नहीं है, और अगर लोगों को फॉन्ट की नॉलेज भी हो जाए तो फॉन्ट मिलते नहीं है। आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे कि फ्री ऑफ कॉस्ट मोबाइल के अंदर किसी भी सॉफ्टवेयर में, चाहे वो पिक्सल लैब हो, चाहे वो पिक्स आर्ट हो, या फिर कंप्यूटर के अंदर चाहे वो अडोब प्रीमियर प्रो हो, अच्छे फॉन्ट कहां पे मिलते हैं, कैसे इनको हम यूज कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री, एक भी रुपया यहां पे आपसे नहीं लिया जा रहा है। और हाँ, 92,000 से भी ज्यादा का फॉन्ट का जो पैक है वो आपको इस वीडियो में फ्री में मिलेगा। और ये जो वीडियो है ये आगे हमारे एक टीम मेंबर है हवा सिंह जी, उन्होंने बनाई है, बहुत काम की वीडियो, कंप्लीट जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त योगी योगेंद्र और आप देख रहे हैं technical Yogi, no drama no clickbait, only tech.
Hello दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल वीडियो होने वाली है उन सभी यूजर्स के लिए जो कि पिक्सल लैब एप्लीकेशन से Thumbnails को बनाते हैं और अपने Thumbnails को और भी ज़्यादा अच्छे बनाना चाहते हैं, तरह तरह के फॉन्ट इस्तेमाल करना चाहते हैं, फिर चाहे वो इंग्लिश के हो, हिंदी के हो, गुजराती के हो, मराठा के हो, या फिर चाहे वो कोई भी लैंग्वेज क्यों ना हो। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको 92,000 प्लस फॉन्ट बताने वाला हूं जिसके जरिए आपके जो Thumbnails हैं उनको और भी इंप्रूव कर सकते हैं। साथ ही में इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको मेरे पर्सनल 40 वो फ़ॉन्ट प्रोवाइड करूंगा जो कि मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा यूज करता हूं, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, फिर चाहे वो इंग्लिश लैंग्वेज के लिए हो या फिर वो हिंदी लैंग्वेज के लिए हो, लेकिन आप उनको एक क्लिक में ही डाउनलोड कर पाओगे, इस बात का मेरा प्रॉमिस है। लेकिन इस वीडियो को ध्यान से पूरा देखना, तभी आपको सारी बातें समझ में आ पाएंगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करके इस कमाल के वीडियो को शुरू करते हैं। साथ ही में दोस्तों, अगर आप मेरी और भी टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारा सेकंड चैनल चेकआउट कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि आप फॉन्ट को इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं आपके पिक्सल लैब एप्लीकेशन के अंदर, बिकॉज मैं आपको मोर देन 92,000 फॉन्ट बताने वाला हूँ। इतने ज़्यादा फॉन्ट है और आपको मैं एक एक करके तो इंस्टॉल करके नहीं बताने वाला, तो मैं आपको सिर्फ एक फॉन्ट इंस्टॉल करके बताता हूँ, उसके बाद का काम आपका रहेगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पर आपके एप्लीकेशन पिक्सल लैब को ओपन कर लोगे और ओपन करने के बाद में आपके सामने न्यू टेक्स्ट या फिर कोई भी फॉन्ट लिखा हुआ आ जाएगा। इसके बाद आपको सेकंड वाले ऑप्शन पर टच करना है जहाँ पे ए लिखा गया है, और जब आप ए पे टच करोगे तो ए पे टच करने के बाद आपको स्लाइड राइट करना है और राइट करना है और यहाँ पर ऑप्शन आएगा फॉन्ट का, ए बी करके आपको यहाँ पर टच करना रहेगा। अब देखो ये तो सारे के सारे वो फॉन्ट है जो कि पिक्सल लैब वाले खुद से हमें प्रोवाइड करते हैं, बोलते हैं चलो तुमको ये सारे फॉन्ट दिए खुद के Thumbnails में यूज करो, लेकिन ये बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है या फिर मोस्ट कॉमन फॉन्ट है जो कि हर कोई यूज़ करता है। तो हमें कुछ इंटरेस्टिंग करना होगा, जैसे कि जैसे माई fonts के अंदर मैं जाता हूँ, आप देखिए इनफाइनाइट डार्कनेस इटैलिक, कितने कमाल के फॉन्ट है ना। अगर आप भी खुद के पिक्सल लैब में ऐसे फॉन्ट इस्तेमाल करना चाहते हैं तो अब मैं जो बता रहा हूँ उन बातों को फॉलो कीजिए। सिंपली यहाँ पे जो ऑप्शन दिया गया है प्लस टी वाला, आप यहाँ पे टच कीजिए और जो फॉन्ट आपको मैं डाउनलोड करने का तरीका आगे बताने वाला हूँ वो डाउनलोड करने के बाद आपके फाइल मैनेजर में चले जाएंगे, आपकी फाइल्स में चले जाएंगे, वो फोल्डर आपको यहाँ पर ढूंढना रहेगा। जैसे कि मैंने सेव कर रखा है Font Pack के नाम से, तो आप देखिए मेरे पास यहाँ पर ढेर सारे फॉन्ट है। वाओ, कितने सारे फॉन्ट है ना। तो मैं यहाँ पर किसी भी एक को टच कर लेता हूँ, जैसे कि V S D U D Y, मतलब इस वाले फॉन्ट को यहाँ पे मैं दो तीन को टच करता हूँ और जैसे मैं ऐड सिलेक्टेड करता हूँ, आप देखिए नीचे हिंदी के फॉन्ट मेरे पास आ चुके हैं। तो यहाँ पर हिंदी के भी है, इंग्लिश के भी है, ये सिलेक्टेड फॉन्ट थे। लेकिन इससे आपको ये तो पता लग ही गया होगा कि पिक्सल लैब एप्लीकेशन में आप फॉन्ट को इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं। चलिए अब बात ये करते हैं कि यार ये जो 92,000 प्लस फॉन्ट है ये हम कहाँ से डाउनलोड करेंगे, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट हो, हमें पैसा भी ना देना पड़े और हम चाहे तो प्रीमियर प्रो में, वी एन वीडियो एडिटर में या पिक्सल लैब में कहीं पर भी इस्तेमाल कर सके। तो देखो यहाँ पर मैं आपको तीन अलग अलग वेबसाइट बताने वाला हूँ जो कि मोस्ट पॉपुलर है, और यहाँ पर एक ही वेबसाइट ऐसी है जहां पर आपको मोर देन 92,000 प्लस फॉन्ट मिल जाएंगे। अगर आप कमर्शियल पर्पज के लिए यूज करना चाहते हैं तभी भी, और नहीं करना चाहते तभी भी। तो चलिए अब एक एक करके तीनों वेबसाइट देखते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा मेरे खुद के फेवरेट वो 40 फॉन्ट जो कि मैं खुद यूज करता हूं और आपको एक लिंक में प्रोवाइड करने वाला हूं, तो कोई भी चीज मिस ना हो इसीलिए वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना। सबसे पहली जो वेबसाइट है वो है fonts dot google dot com, जो कि गूगल का ऑफिशियल वेबसाइट है। ये जो वेबसाइट है आपको यहाँ पर ढेर सारे फॉन्ट देखने को मिल जाएंगे, मतलब एक से बढ़ के आपको एक फॉन्ट देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर एक ही फॉन्ट के अलग-अलग वेरिएंट भी हैं, जैसे कि वो बोल्ड हो जाएगा, इटैलिक हो जाएगा, तो आपको पहले से ये लोग बना के दे देंगे, ठीक है। लाइक मान के चलो कि मुझे यहाँ पर कोई फॉन्ट पसंद आ जाता है, जैसे कि टेपेस्ट्री वाला, मैं यहाँ पे टच करूंगा और टच करने के बाद में मैं इसका डेमो भी यहाँ पर पहले से ही देख सकता हूँ। अब यहाँ पर रिमूव दिस स्टाइल की बजाय आपको सेलेक्ट दिस फाइल लिखा हुआ मिलेगा, आपको यहाँ पर टच करना रहेगा। ऊपर टच करने के बाद में आप यहाँ पर इसको डाउनलोड कर पाओगे, डाउनलोड ऑल पे क्लिक करके। और जो बातें मैंने बताई हैं सेम उसी तरीके से आप इनको पिक्सल लैब में इंपोर्ट कर सकते हैं। अच्छा, इसी वेबसाइट की एक अच्छी बात और भी है जो कि इसको और भी ज़्यादा खास बना देती है। जब आप बैक आओगे तो आपको सबसे ऊपर की तरफ कैटेगरीज के अंदर अलग-अलग तरह के hand writing, display, serif, monospace आपको कैटेगरीज देखने को मिल जाएंगी। मतलब फॉन्ट भी आप फिल्टर कर सकते हैं। उसी के बाद लैंग्वेज का ऑप्शन मिल जाएगा, मतलब कि आप जो फॉन्ट है उनको लैंग्वेज वाइज भी आप इनको फिल्टर कर सकते हैं ताकि आप और भी इजीली आपका काम कर पाए। ये हमारा था पहला मेथड। अब बात करते हैं यहाँ पे सेकंड मेथड की। सेकंड जो वेबसाइट है वो है one double zero one fonts dot com और ये जो वेबसाइट है बहुत ही सिंपल सा वेबसाइट है। यहाँ पर लिमिटेड फॉन्ट जरूर है, मतलब बहुत ज़्यादा वैरायटी नहीं है, लेकिन जितने फॉन्ट दिए गए हैं सारे के सारे बहुत कमाल के फॉन्ट है। जरा सा नीचे आके दिखाता हूँ, ये देखो, वाओ, ये देखो, मतलब एक से बढ़ के एक आपको फ़ॉन्ट देखने को मिल जाएगा अगर आपकी वीडियोस के अंदर आप इस्तेमाल करते हैं तो। और आपको यहाँ पर पेजेस के अंदर ऑप्शन दिया गया है, आप नेक्स्ट पेज पे जाके उनको डाउनलोड कर सकते हैं। और इस वेबसाइट से डाउनलोड करना बहुत ही आसान है। आपको यहाँ पर एक ग्रीन बटन दिया गया है, जैसे आप यहाँ पर टच करोगे फ़ॉन्ट डाउनलोड होना डायरेक्टली स्टार्ट हो जाएगा। तो आप इस वेबसाइट को भी ट्राई कर सकते हैं अगर आप अलग अलग तरह के फ़ॉन्ट इस्तेमाल करना चाहते हैं तो। लास्ट एंड फाइनल हमारी सबसे बेस्ट वेबसाइट है फॉन्ट स्पेस डॉट कॉम, जहाँ पर आपको more than ninety two thousand plus font मिल जाएंगे। फ़ॉन्ट नहीं, फ्री फॉन्ट मिल जाएंगे। और ये इस वेबसाइट की सबसे ज़्यादा अच्छी बात है। अगर आप नीचे आओगे तो आपको एक से बढ़ के एक वाओ, मतलब कि मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छे फ़ॉन्ट है, जहाँ पर आपको ग्राफिकली हर एक चीज़ पहले से डिजाइन की हुई मिलेगी, है ना कमाल की चीज़। और आप यहाँ पर भी फिल्टर करके देख सकते हैं category wise, mood wise, language wise. और ये भी जो वेबसाइट है one of the best website है इन तीनों के अंदर से, जो कि आपको बहुत ही अच्छी क्वालिटी के फ़ॉन्ट प्रोवाइड करती है। और आप इनको ऐसे डाउनलोड करके डायरेक्टली किसी भी सॉफ्टवेयर में फिर एप्लीकेशन में इंस्टॉल कर सकते हैं। साथ ही में दोस्तों, अगर आप मेरी और भी टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारा सेकंड चैनल चेकआउट कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब अगर आप ये वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आप बहुत सीरियस अपने काम को लेके और आप अपने काम को और भी इंप्रूव करना चाहते हैं और आप मेरे फेवरेट फोर्टी फ़ॉन्ट को भी चेक करना चाहते हैं कि मेरे फेवरेट फोर्टी फ़ॉन्ट कौन-कौन से हैं। तो अगर आप उनको डाउनलोड करना चाहते हैं, नो डाउट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकिन वो फाइल एनक्रिप्टेड है और उसके लिए आपको पासवर्ड डालना पड़ेगा और उसका पासवर्ड है one three nine six two three four. अभी जो पासवर्ड मैंने रैंडमली बोला है मुझे खुद नहीं पता, अभी फाइल एनक्रिप्ट करके मैं डालने वाला हूँ। हाँ, ये पासवर्ड डालने के बाद अब मेरे जो प्राइवेट fonts थे वो आपके लिए पब्लिक हो चुके हैं। उसके लिए आप चाहो तो थैंक्स मेरे को बोल सकते हो कमेंट बॉक्स में जाके। और अगर आप मेरी और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारे सेकंड चैनल को चेकआउट कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए और सीखते रहिए।